तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आप लोग एक जियो का नंबर यूज करते हो और उसमें आप लोग यहां पर तीन से चार महीना रिचार्ज नहीं कराते हो तो कंपनी की तरफ से आपका नंबर जो है सस्पेंड कर दिया जाता है, इनएक्टिव कर दिया जाता है कंपनी की तरफ से आपके नंबर को। दोस्तों नंबर सस्पेंड होने पर ना ही आप लोग कोई भी रिचार्ज प्लान कर सकते हो और ना ही आप लोगों को कोई भी सर्विस यूज करने को दिया जाएगा। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप लोग यहाँ पर ऑनलाइन अपने मोबाइल फोन से आप लोग कैसे यहाँ पर दोबारा से अपना नंबर को एक्टिवेट कर पाओगे, यानी सस्पेंड से हटा पाओगे। तो वीडियो को आप लोग अंत तक देखना, पूरे डिटेल के साथ बताने वाला हूं। आप लोगों को छोटा सा काम करना है, आपका नंबर सस्पेंड हो गया तो उसको एक्टिवेट कैसे कर पाओगे और आप फिर एक्टिवेट करके आप लोग जो भी रिचार्ज करना चाहो वो आप कर सकते हो। तो कैसे करना है, चलिए मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पर। आप लोगों को अपना नंबर एक्टिवेट करना है, उसके लिए आप लोगों को कोई भी मोबाइल का ब्राउजर ओपन कर लेना है। जैसे कि हम क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर टाइप करना है Jio dot com. Jio dot com करके आप लोग यहाँ पर टाइप करोगे, सर्च कर दोगे। उसके बाद में आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। उसके आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे आ रहा है साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद में आपको यहाँ पर मोबाइल पे क्लिक करना है। मोबाइल पे क्लिक करने के बाद में वो नंबर आपको यहाँ पर इंटर करना है जो आपका सस्पेंड हो गया है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वो नंबर यहाँ पर फटाफट इंटर कर देते हैं, फिर आप लोगों को आगे बताते हैं। दोस्तों नंबर इंटर करने के बाद में आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे कि हमारे पास ओटीपी आ चुका है, हम यहाँ पर फिल कर देते हैं। ओटीपी फिल करने के बाद में आपको यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे आप जैसे ही क्लिक करोगे फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, आपको सेटिंग पे जाना है। यहाँ पर सेटिंग पे जाने के बाद में आपको यहाँ पर जाना है सर्विस सेटिंग पे। सर्विस सेटिंग पे जाने के बाद में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा सस्पेंड। यहाँ पर आपको सस्पेंड का एक ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ पे सस्पेंड हो गया है आपका नंबर। यहाँ पे आप लोगों को अपना नंबर रिज्यूम करना है, यानी दोबारा से एक्टिवेट करना है ताकि आप रिचार्ज कर पाओ और यहाँ पर सर्विस यूज कर पाओ। तो आपको यहाँ पर सस्पेंड है रिज्यूम पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पर दिख रहा बता रहा होगा कि आपका यहाँ पर सर्विस यहाँ पर बंद हो चुका है, तो आपको यहाँ पर आपका नंबर सस्पेंड है। तो आपको यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है, आपकी दोबारा से सर्विस स्टार्ट हो जाएगी। तो सबमिट पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर बता रहा है कि आपका यहाँ पर पंद्रह मिनट लेगा आपको सर्विस सब सस्पेंड जो आपका नंबर है वो रिक्वेस्ट जाएगा, पंद्रह मिनट बाद आपका यहाँ पर दोबारा से चालू हो जाएगा नंबर। तो यहाँ पर यस पे क्लिक करते हैं। यस पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर भी दिया गया है, जिसके तहत आप लोग यहाँ पर कस्टमर वालों से पता कर सकते हो कि हमने एक रिक्वेस्ट डाली थी नंबर सस्पेंड की, हमारा नंबर सस्पेंड हो चुका था। तो उसके लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट पड़ चुकी है, आपके सामने है दोस्तों। अब ये पंद्रह मिनट लेगा, पंद्रह मिनट बाद आपकी सारी सर्विसेज यहाँ पर चालू हो जाएंगी और आपका नंबर सस्पेंड हो गया है। उसके बाद आपका यहाँ पर रिज्यूम हो जाएगा। फिर आप लोग अपने नंबर को रिचार्ज करा पाओगे, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको इसी तरीके से जो भी नंबर आप लोगों का यहाँ पर सस्पेंड हो गया है वो आप इस तरीके से रिज्यूम कर सकते हो। आपको एक्टिवेट करने का यहाँ पर ऑप्शन दिया जा रहा है। तो अगर आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, तो उन लोगों को भी पता लग पाए कि यहाँ पर सस्पेंड नंबर को कैसे एक्टिवेट करते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिएगा, बाय।